miui 13.5 का लेटेस्ट वाला game turbo 4.0 का अपडेट आ चुका है, जिसके बारे में आज पूरा इन्फॉर्मेशन आज के इस वीडियो में मिलेगा और मैं आपको बताऊंगा कैसे इसे एक्टिवेट करना है और क्या कुछ यहाँ पे फीचर्स आपको देखने को मिल जाता है। और इसका बेनिफिट आप अपने 12.5 और miui 13 के ऊपर भी है जो ले सकते हो। और आप कमेंट करके बताना कि अभी आप कौन सा miui का वर्जन अपने फ़ोन के अंदर यूज कर रहे हो और इसे इंस्टॉल करने के बाद आपको क्या चेंज देखने को मिला आपके फ़ोन के अंदर। वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, इसलिए लास्ट तक जरूर वॉच करना और पसंद आता है तो यार चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को ऑल पे सेट, ताकि इस तरह का इंटरेस्टिंग वीडियो आपको टाइम पे मिल सके। तो यहाँ पे मैंने सब कुछ सिस्टम डिफ़ॉल्ट कर लिया है ताकि आपको चेंज दिखा सकूँ कि पहले कैसा था और अपडेट के बाद क्या चेंज देखने को मिलता है। तो अगर हम अपने Security app के ऊपर आते हैं और game turbo के ऊपर आते हैं तो आप यहाँ पे लुक देख पा रहे हो जो कि स्टिल आप यहाँ पे यूज कर रहे होगे अपने फ़ोन के अंदर, जो कि कुछ इस तरीके से आपको जो यहाँ पे देखने को मिलता है। और इसे अगर हम प्ले करें स्टार्ट करते हैं तो जो हमारा गेम है उसके अंदर कुछ इस तरीके से आपको game turbo का लुक देखने को मिल जाता है, जिसमें voice changer और बाकी अदर चीज़ें भी दी गई है, जहाँ पे आप परफॉर्मेंस पे भी स्विच कर सकते हो और बैलेंस पे भी स्विच कर सकते हो, जो कि आप यूज कर पा रहे होगे। लेकिन अगर इसके यूआई को आप चेंज करना चाहते हो तो उसके लिए बस एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी, जो कि आपको लिंक मेरे टेलीग्राम और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जो कि यहाँ पे सिस्टम सर्विस प्लगइन है। इसे आपको इंस्टॉल कर लेना है अपने फ़ोन के अंदर, चाहे आपका 12.5 हो या फिर आपका 13 हो, दोनों पे ये काम कर जाएगा। और चेक करके आप कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपके फ़ोन के अंदर कितना चेंज देखने को मिला। यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका। एक बार मैं रिसेंट को क्लीन करूँगा, वापस से सिक्योरिटी पे आऊँगा, game turbo पे टैप करूँगा। आप देखोगे कि यहाँ पे अब नया लुक हमें जो देखने को मिल रहा है game turbo का, जिसका पूरा का पूरा हुलिया है जो यहाँ पे चेंज हो चुका है, जो कि कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे परफेक्ट दिखाई देता है। और यहाँ पे अगर हम टैप करते हैं तो हमारा गेमिंग स्टार्ट हो जाएगा। और यहाँ पे अगर मैं स्लाइड करूँ तो अभी भी यहाँ पे स्टिल ओल्ड लुक ही आपको देखने को मिल रहा है, बट स्टार्टअप का लुक चेंज हो गया था। तो अगर आप यहाँ के भी लुक को आप बदलना चाहते हो, लेटेस्ट वाला करना चाहते हो, तो उसके लिए आपको पूरा Security app को ही अपडेट करना होगा। ठीक है, तो इस पर टैप करेंगे और इंस्टॉल कर लेंगे अपने 12.5 के ऊपर या 13 के ऊपर, दोनों के ऊपर ये काम करेगा। लेकिन कितना चेंज आपको मिलता है वो कमेंट करके ज़रूर बताना। तो जैसे ये इंस्टॉल हो जाता है आपको क्या करना है, रिसेंट पे आके ऑल क्लीन कर लेना है। अब यहाँ पे सेटिंग पे आना है, फिर से game turbo को यहाँ पे ओपन करना है। अब game turbo जैसे ही ओपन आपका होगा, आप यहाँ पे जो भी गेम वगैरह यूज करना चाहते हो स्टार्ट पे टैप करो। यहाँ पे स्लाइड करोगे तो आपको नया लुक देखने को मिलेगा, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। कुछ इस तरीके से आपको बैलेंस देखने को मिलता है। जिसे अगर मैं परफॉर्मेंस से स्विच करके बैक करूँ, यहाँ पे जो game turbo है ये रेड कलर का हो गया, ऊपर एक लाइनिंग है जो क्रॉस होता हुआ नजर आता है, जो कि काफ़ी अच्छे तरीके से काम करता है। और यहाँ पे प्लस का साइन भी देखने को मिलेगा, जो कि आप साइड बार के अंदर यूज कर पाओगे। और ये मुझे काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे बेहतरीन लगा है। और जैसे आप अपने Security app को अपडेट करते हो ना, आपका ये जो गेम का जो साइड बार है ये भी अपनी जगह से रिप्लेस होना है जो काम चालू कर देगा। तो जहाँ पे आप चाहो इसे एडजस्ट कर पाओगे। इसके पहले ये जो फिक्स रहता था हमेशा, लेकिन जैसे आप Security App को अपडेट करोगे ना, अपने साइड बार को भी मूव कर पाओगे कहीं पे भी और इसमें कोई भी दिक्कतें नहीं आएगी। साथ ही साथ अगर इसके सेटिंग की बात करें कि क्या कुछ मिल जाता है, तो अगर हम इसके प्लस पर टैप करते हैं तो आपको सारे ऐप्स के लिस्ट मिल जाएंगे जिसे आप ऐड या फिर रिमूव कर सकते हो। अगर हम इसके सेटिंग पर टैप करें तो इसके फॉन्ट में हल्का सा बदलाव आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे परफॉर्मेंस कस्टमाइजेशन आपको देखने को मिलता है। यहाँ पे गेम का डी एन डी सर्विस आप यूज कर सकते हो। एडिशनल में आप है जो यहाँ पे किसी भी एप्लीकेशन के ऊपर एक्स्ट्रा कस्टमाइजेशन कर सकते हो, जैसे कि एक क्लासिक हो गया, यहाँ पे प्रो मोड आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पे कस्टमाइजेशन वगैरह, ताकि आप उस एप्लीकेशन या गेम को एक अच्छा सा बूस्ट दे सको, ताकि वो आपके यूजिंग के टाइम में एक अच्छा सा रिजल्ट प्रोवाइड कर सके। तो इस तरीके से ये लुक आपको जो यहाँ पे देखने को मिलता है। और किसी किसी डिवाइस के अंदर यहाँ से एक डिफ़ॉल्ट का सेटिंग दिखाई देगा, जिसे टैप करने के बाद एक्स्ट्रा फीचर्स यानी कस्टमाइजेशन देखने को मिल जाएगा, जो कि मैंने पहले भी आपको कई सारे वीडियोज में जो बता रखा है। तो इस तरीके से आप अपने Security App को अपडेट कर सकते हो और कुछ इंटरेस्टिंग नए फीचर्स का बेनिफिट ले पाओगे, जो कि इन फ्यूचर हमें 13.5 के अंदर देखने को मिलेगा। और अगर आप सब कुछ रिमूव करके वापस डिफ़ॉल्ट पे जाना चाहते हो तो सिंपल अपने Security App पे आना है, मैनेज पे जाना है, ट्रिपल लाइन पे यहाँ पे टैप करके आपको सिस्टम ऑल ऐप को शो कर देना है। अब यहाँ पे सर्च करना है आपका सिस्टम ई वाई। तो यहाँ पे मैं सिस्टम सर्च करूँगा, यहाँ पे आप देखोगे दिखाई देता है या नहीं। तो यहाँ पे जैसे हम सर्च करते हैं आपको देखने को मिलेगा सिस्टम यू आई प्लगइन, जो कि मैंने इंस्टॉल किया था। तो आपको यहाँ पे फाइंड करना पड़ेगा कहाँ पे। तो ये रहा हमारा यहाँ पे, यहाँ पे आपको अनइंस्टॉल का साइन दिखाई देगा, इस पे टैप कर दो और इसे आप अनइंस्टॉल कर दो। उसके बाद Security App के लिए Security पे लॉन्ग प्रेस करेंगे, इन्फो पे जाएंगे और इसे भी हम अनइंस्टॉल कर देंगे। अब उसके बाद आप देखोगे कि हमारा जो Security App है वो ओल्ड वाला आ चुका है और सब जो लुक वगैरह मैंने आपको दिखाया था ना वो सब कुछ यहाँ पे चेंज हो चुका है और डिफ़ॉल्ट लुक पे है जो जा चुका है। तो इस तरीके से आप नए Security App को इंस्टॉल कर सकते हो और साथ साथ उसे आप अनइंस्टॉल भी कर सकते हो। आज का ये वीडियो कैसा लगा, अगर पसंद आया तो कमेंट करके ज़रूर बताना। और miui 13.5 के टॉप नए फीचर्स का मैंने वीडियो दिया है इसके पहले, आप उसे ज़रूर एक बार चेकआउट कर लेना, आपको काफ़ी ज़्यादा वो पसंद आने वाला है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.